So hello sorry Ram Ram भाई सारिया ने। तो सी जी एल फोड़ने के बाद, सी एच एस एल फोड़ने के बाद, एम टी एस फोड़ने के बाद और सी पी ओ जो भी फोड़ रहा है <laughs> उस सारी चीज़ों को फोड़ने के बाद अब बारी है C G L mains, C H S L mains और Delhi Police exam की। ठीक है, जिस तरह जो मैंने आपसे प्रॉमिस किया था regarding C G L tier one, C H S L M T S और ऑन गोइंग C P O exam जो मैंने आपसे प्रॉमिस किया था वो किस तरह से डिलीवर हुआ आप देख चुके हैं। अब बारी है इन तीन एग्ज़ाम्स की। देखिए ये जो वीडियो है इसमें हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं कि आगे, because C G L mains है from twenty fifth October, C H S L mains है रफली I think second नवंबर से, और Delhi Police exam, Delhi police का भी जो एग्ज़ाम है वो मिड नवंबर से आप लोगों का स्टार्ट है। ठीक है, यहाँ पे जो मैं टारगेट करने वाला हूँ अपकमिंग डेज़ में, यानी कि जो आपका अक्टूबर का महीना होगा, वो सी जी एल मेंस को मैं टारगेट करने वाला हूँ। ठीक है, ट्रूली स्पीकिंग मैं सिर्फ सी जी एल मेंस को टारगेट करने वाला हूँ, बट ऑनेस्टली स्पीकिंग इस जो सी जी एल मेंस को मैं टारगेट करूँगा इससे C H S L mains भी उड़ेगा और Delhi Police भी उड़ेगा। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे आप अगर ये एक्सपेक्ट करेंगे मैं अलग से C H S L mains लिख के लाऊंगा, Delhi Police लिख के लाऊंगा, वो मैं नहीं करने वाला हूँ। ठीक है, ये एकमात्र वीडियो जिसमें कि आपको ये बताने वाला हूँ कि आगे अक्टूबर मंथ में कैसे चीज़ें होंगी। मैं टारगेट करने वाला हूँ सी एच सी जी एल, जैसे कि आप में से काफ़ी लोग बोल रहे थे सर सी एच एस एल के लिए अलग से पढ़ाइए, या फिर डी डी ए एग्ज़ाम हमारा अलग से कुछ बताइए, क्या कुछ मैंने अलग से बताया और वो रिव्यू मैंने आपके साथ शेयर ही किया था, वो बताने की ज़रूरत है नहीं। ठीक है, और आप में से काफ़ी लोगों ने दिए होंगे, उन्हें तो बताने की भी ज़रूरत नहीं है कि क्या हुआ। ठीक है, अपना आपका एग्ज़ाम कैसा हुआ। तो यहाँ पे पहली बात तो ये मैं मिथ को ख़त्म करना चाहता हूँ कि ये अलग से ये अलग से, वो मेरे लिए ठीक है कि हाँ मैं अलग से एक वीडियो बना दूँ, अलग से कुछ अलग बैच उसका निकाल दूँ, ठीक है, लेकिन वो सिर्फ मैं आपका काट रहा हूँ सिंपल बोलूँ तो, ठीक है, क्योंकि जब कुछ अलग है ही नहीं तो मैं आपको अलग क्या पढ़ा दूंगा। मैं ये बात बिल, बिल्कुल मानता हूँ कि थोड़ी सी डिमांड चेंज हो जाती है अगर मैं सी जी एल मेंस और Delhi Police की बात करूँ तो, क्योंकि सी जी एल मेंस और C H S L mains मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। ठीक है, जब टीयर वन में नहीं रहता तो मेंस में क्या ही रहेगा। तो ये तो ऑलमोस्ट इसमें तो कोई शक की वही नहीं होनी चाहिए कि भाई C H S L mains में कुछ अलग, ठीक है, और ये शायद डिमांड भी नहीं कर रहे हैं आप लोग, because आपको पता है जो सी जी एल मेंस के लिए मैं कराऊंगा भी पूरा मैं देखो बताऊंगा आपको कि किस तरह से हम लोग डे डे बाई डे किस तरह से चीज़ें एग्जीक्यूट करेंगे। बट Delhi Police के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं मुझे पता है, ठीक है, तो मैं उनको यही बोलूँगा अगर आपका मुझ पर बिलीव है तो मैं आपको सिर्फ इतना ही एडवाइस करूँगा। देखो अगर आप अभी चैनल के साथ जुड़ो, because काफ़ी सारे नए भी स्टूडेंट जुड़ते रहते हैं, तो उनसे उनको सिर्फ यही मेरा एडवाइस है कि बैच अब मत करना। जो बैच की क्लासेस चलती हैं सुबह, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि सर हम बैच में एनरोल कर लें क्या, आ, मतलब कितना इंप्रूवमेंट हो जाएगा। तो मैं बिल्कुल बैच एडवाइस नहीं करूँगा Delhi Police एस्पिरेंट के लिए। आप ये करो, जो पी वाई क्यू, ठीक है, P Y Q part two करके एक प्लेलिस्ट बनी होगी S S C P Y Q part two, उसको आप कर डालो, और अभी आगे जो वीडियोज़ आएंगे किस तरह से आएंगे उनको कर लेना। ख़त्म बात है, ख़त्म है। Delhi Police का जो GK मैं बता रहा हूँ ख़त्म है। सी पी ओ भी आप देखते जा रहे हो ना, सी पी ओ में क्या स्टूडेंट्स परफॉर्म करके आ रहे हैं वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो P Y Q part two आप कर लेना, उसके मैंने रिविजन सेशन करवाए हैं I R S नाम से, इंटेंस रिविजन सेशन, और अभी जो सेशन आएंगे अक्टूबर में, यही कर लोगे ना नवंबर आराम से तुम GK बस उतना ही रिवाइज करते चला जाना तो भी आराम से हो जाएगा। बाकी मैं आपको बताऊंगा नवंबर में हम लोग किस तरह से चीज़ें करेंगे for the Delhi police. But यहाँ पे फॉर the October month सिर्फ मैं टारगेट करने वाला हूँ सी जी एल मेन्स को।
ठीक है। तो that doesn't mean कि वो बाकी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होगा। तो अब देखिए किस तरह से यहाँ पे चीज़ें होंगी। ये है हमारा अक्टूबर का कैलेंडर। आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो डेट है फोर्थ अक्टूबर, ठीक है, फिफ्थ सिक्स सेवन्थ, इस तरह से हम लोग का जो एग्ज़ाम है वो ट्वेंटी फिफ्थ से चालू है, ठीक। अब यहाँ पे हम लोगों के जो सब्जेक्ट्स हो चुके हैं बैच में, अगर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, पॉलिटी हो चुका है। मैं सारे कुछ आपके डाउट्स लूँगा तो आ, वीडियो में बने रहिएगा, सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट में बिल्कुल पूछ सकते हैं। बाकी चलिए अभी पहले तो डिस्कस कर लेते हैं। हम लोग का पॉलिटी हो चुका है, ठीक है, और बायोलॉजी हो चुका है। इसके बाद हम लोगों ने बायो किया था, then economics किया था, एंड then अभी ज्योग्राफी कर रहे हैं। और ये ज्योग्राफी जो अभी चल रही है ऑलमोस्ट ख़त्म होने के पड़ाव पे पहुंच चुकी है, ये ख़त्म हो जाएगी सेवेंथ को, यानी सैटरडे को हम लोग का ज्योग्राफी हो जाएगा रैपअप। तो ये तो एक क्लास आपकी चली रही है मॉर्निंग वाली, ठीक है, वो आई मुझे पता है कि ऑलमोस्ट सारे सी जी एल मेंस के एस्पिरेंट कर रहे हैं, तो वो एक क्लास आपकी चल रही है। Then अब यहाँ पे क्या आएंगे एक्स्ट्रा जो आएंगे, that will be one shot videos. ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं वन शॉट वीडियोस, जहाँ पे एक वीडियो में एक सब्जेक्ट को, यानी वन वीडियो वन सब्जेक्ट, ये हमारा कॉन्सेप्ट रहेगा बिहाइंड दी वन शॉट। भले लंबा होगा, लंबा तो होगा ही अगर एक वीडियो में एक सब्जेक्ट को ख़त्म करना है, बट उतना भी लंबा नहीं होगा जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हो। इतने घंटे की मैराथन, दस घंटे बारह घंटे, वैसा टाइप नहीं होने वाला है, because वहाँ पे मैं बहुत ही जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं एसएससी के द्वारा, वो वही पे सिर्फ वहाँ पे मैं टारगेट करने वाला हूँ, ठीक है। तो एक तरह से ये पूरा कंप्लीट रिविजन करवा देंगे आपके वन शॉट वीडियोस। और पहला वन वन शॉट वीडियो आएगा इस आठ तारीख को। किसका रहेगा वो वीडियो? वो वन शॉट वीडियो रहेगा ज्योग्राफी का। क्यों? क्योंकि ज्योग्राफी जस्ट अभी हमने पढ़ी है, तो पूरा ज्योग्राफी का रिवीजन एक साथ हो जाएगा। क्लियर है? आठ तारीख को, ठीक है। बाकी जिन लोगों ने जैसे बैच वगैरह में एनरोल कर रखा है तो आप लोगों के क्विजेज है, क्विजेज भी आप अटैम्प्ट करेंगे और क्विजेज भी री अटैम्प्ट खुलवा दिए जाएंगे, तो आप उनको अटैम्प्ट कर लेंगे। I again repeat, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ कि बैच लेना मैंडेटरी है, ठीक है। अभी लास्ट टाइम में तो मैं एडवाइस नहीं करूँगा आपको, ठीक है, जितना चल रहा है वो करते रहिए। बाकी आपने अगर ले रखा है तो मैं बता रहा हूँ जो क्विजेज है उनको भी कर लेना, मतलब एटलीस्ट मेरा कहने का मतलब जो भी आपने कहीं से करा, आपने कहीं बुक से पढ़ा है तो उसको रिवाइज करते रहना, मैं ये बोल रहा हूँ लास्ट टाइम में, ठीक है। नहीं तो फिर जो आपने टाइम इन्वेस्ट किया ना उसको पढ़ने में वो वेस्ट चला जाएगा फिर अगर आप रिवाइज नहीं करोगे तो। तो आठ तारीख को हमारा ज्योग्राफी का पहला वन शॉट वीडियो आएगा। इसके बाद दस तारीख को हमारा अगला वन शॉट वीडियो आएगा। और हाँ, ये वन शॉट वीडियो के साथ साथ वो आपके सुबह वाले लेक्चर चलते रहेंगे। मंडे से हम लोग स्टार्ट करेंगे केमिस्ट्री, यानी केमिस्ट्री चलती रहेगी, आपकी केमिस्ट्री चलती रहेगी जब तक कि केमिस्ट्री ख़त्म नहीं हो जाती है। और हाँ, संडे वनडे का कुछ ब्रेक नहीं रहेगा, मतलब इस संडे को तो जैसे हम सिर्फ ज्योग्राफी का वन शॉट करेंगे, बाकी आगे से आपके जैसे ये जैसे ये वाला संडे पड़ेगा फिफ्टींथ वाला, ठीक है, या फिर फिफ्टींथ वाला ही पड़ेगा, तो मतलब इस फिफ्टींथ को बस एक ही संडे को ब्रेक नहीं रहेगा। क्योंकि बस मैं आपको यही एडवाइस करूँगा, काफ़ी सारे यहाँ पे सी जी एल ट्वेंटी फोर वाले एस्पिरेंट भी हैं, तो चलो मैं उनको अलग से समझा दूंगा, बट आप यहाँ पे फोकस करो कि केमिस्ट्री मतलब आपका चलता रहेगा जब तक केमिस्ट्री खत्म नहीं हो जाएगा। केमिस्ट्री कब तक खत्म होगा उस पर भी आते हैं, बट दस तारीख को होगा हमारा पॉलिटी का वन शॉट वीडियो, जहाँ पे एक सिंगल वीडियो में पूरा कंप्लीट पॉलिटी का रिविजन करने वाले हैं।
देन आपका बारह तारीख को होगा one short video of biology, यानी पूरी बायोलॉजी का रिवीजन करेंगे, ठीक है, एक ही वीडियो में। फिर बारह के बाद जो आपका अगला वन शॉर्ट वीडियो आएगा that would be on Sunday, ठीक है, संडे को होगा ये आपका बारह को हो जाएगा, हाँ ठीक है। अब ये फिर उसके बाद संडे को होगा आपका इकोनॉमिक्स का, ठीक है, इको का आपका वन शॉट वीडियो रहेगा। एंड सिक्सटीन्थ को केमिस्ट्री ओवर, ठीक है, केमिस्ट्री आपकी सोलह को ख़त्म हो जाएगी, पूरी कंप्लीट केमिस्ट्री आपकी ख़त्म हो जाने वाली है सोलह को, ठीक है। इसके बाद अब मुझे पता है कि सारे सब्जेक्ट हमारे हो जाएंगे, जैसे पॉलिटी हो गया मेजर सब्जेक्ट, ज्योग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, बायोलॉजी हो गया, केमिस्ट्री हो गया, ठीक है। दो हमारे मेजर सब्जेक्ट अगर बात करें तो हिस्ट्री, ठीक है, history and physics, not physics तो मेजर नहीं है, फिजिक्स से उतने ज़्यादा क्वेश्चन आते नहीं है साइंस में वैसे तो, बट ये भी हम लोग करने वाले हैं। पूरा हिस्ट्री तो मेरे लिए ख़त्म करवाना पॉसिबल नहीं रहेगा इतने शॉर्ट ड्यूरेशन में, लेकिन हाँ हिस्ट्री का जो मॉडर्न हिस्ट्री वाला वो जो पार्ट है, बिकॉज मॉडर्न हिस्ट्री से रिलेटिवली थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, ज़्यादा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होती है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ एंशिएंट मेडिवल होती नहीं है, अगर मैं ऑर्डर में बात करूँ तो एंशिएंट थोड़ी सी कम, मेडिवल उससे ज़्यादा और मॉडर्न सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो उसमें मॉडर्न हिस्ट्री का आपको वन शॉर्ट लेक्चर प्रोवाइड करने वाला हूँ, बिकॉज हिस्ट्री हम लोगों ने नहीं करी है, तो पूरी हिस्ट्री का रिविजन हो जाएगा। और फिजिक्स भी क्योंकि अभी हम लोग तब तक हो नहीं पाएगा। प्रॉमिस तो मैंने सिर्फ इतना किया था आपसे कि मतलब आप ये मान लो कि मैंने सिर्फ आपको इतना प्रॉमिस किया था, बट केमिस्ट्री एक, एक तरह से हम लोग का एक्स्ट्रा हुआ जा रहा है, है ना। यही मैंने आपसे प्रॉमिस किया था शुरू में कि मैं आपको सिर्फ इतना प्रॉमिस कर सकता हूँ कि पॉलिटी, बायो, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी आपको करवा दूंगा, इतना मैंने प्रॉमिस किया था। बट केमिस्ट्री एक्स्ट्रा मैंने आप डिलीवर कर दिया है अपनी साइड से। और मॉडर्न हिस्ट्री और फिजिक्स का वन शॉट लेक्चर प्रोवाइड करवा दूंगा। स्टैटिक GK की, स्टैटिक GK देखो आपको ही पता है मेंस में स्टैटिक GK बहुत ज़्यादा नहीं पूछा गया था, ठीक है। पिछली बार अगर मैं बात करूँ, जो भी आपने पी वाई क्यू सीरीज़ आपने लोगों ने फॉलो करी होगी, जितना भी आपने स्टैटिक पढ़ा है बस उसी को रिवाइज़ करिएगा। मेरा मेरी माने तो सिर्फ आप उसी को रिवाइज़ करिएगा। देखिए पता तो अगेन वही है ना, किसी को नहीं कि क्या पूछ ले एसएससी, लेकिन considering the previous year paper, तो जो हम लोगों ने पी वाई क्यू सीरीज़ में किया है, ठीक है, सी पी ओ में तो आप देख ही रहे हो वही क्वेश्चन आए आपके, तो आप वही आराम से करो, उसी को बार बार रिवाइज़ करो। वन शॉट वीडियो जो, सॉरी वन शॉट बोल रहा हूँ, one lecture sorry Y T जो शॉर्ट करके जो मैंने छोटे छोटे आपके वीडियोस डाल रखे हैं एक मिनट के, वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। और आगे मैं और कोशिश करूँगा कि और वन शॉट सॉरी ये शॉर्ट वीडियोस जो होते हैं वाई टी शॉर्ट्स में, वो और अपलोड कर दूँ जो स्टैटिक GK वाले टॉपिक। तो स्टैटिक GK का कोई वन शॉट अलग से नहीं होगा, जितना मैंने करवा रखा है उसको आप रिवाइज़ कर लीजिएगा। बाकी अगर आपको लगता है नहीं स्टैटिक GK करना है तो आप खुद से कर सकते हैं, मैं नहीं करवाने वाला हूँ अलग से, ठीक है, क्योंकि नहीं आया था तो फिर उसका करवाने का कोई मतलब नहीं है। तो केमिस्ट्री हम लोग का सिक्सटीन को और हो जाएगा। देन ट्वेंटी फाइव को एग्जाम है, इसके बाद कौन सा वन शॉट होगा आपका, इसके बाद अगले दिन यानी कि जैसे ही आपका केमिस्ट्री ओवर होगा इसी दिन यानी कि सेवनटीन्थ को केमिस्ट्री का वन शॉट आपको देखने को मिलेगा, सेवनटीन्थ को, ठीक। और अगले दिन ही यानी एटीन्थ को मॉडर्न हिस्ट्री करेंगे, ठीक है, मॉडर्न हिस्ट्री करने वाले हैं। एंड then nineteenth को नाइनटीन्थ को करेंगे फिज़िक्स। अब सर अभी तो और भी काफ़ी दिन बच रहे हैं, बीस बच रहा है, इक्कीस बच रहा है, बाईस बच रहा है, तेईस बच रहा है। तो बीस, इक्कीस, बाईस और तेईस को, यानी कि जो ग्रीन गोला है ये दिखा रहा है निट्टो रिवीजन। जो हम लोगों ने निट्टो लेक्चर्स किए थे उसका रिवीजन करने वाले हैं। पहले मैंने शुरू में बोला था आपको कि शुरू में हम लोग पहले निट्टो का रिवीजन कर लेंगे तब वन शॉट करेंगे, बट मेरे अकॉर्डिंग इसको लास्ट में रखना चाहिए ताकि जो हम लोगों ने ट्रिक शुरू में पढ़ी थी वो लास्ट में रिवाइज हो जाए, ताकि जब आप पच्चीस में एग्जाम में बैठे हैं, पच्चीस छब्बीस को जैसे भी आपका एग्जाम होता है, तो आपका वो एकदम आपके माइंड में होनी चाहिए। ऐसा ना होना चाहिए कि वो भूली बिसरी यादें लगा ही नहीं पा रहे हैं, भूल गए, अच्छा सर ऐसा भी करना था क्या। तो इसलिए वो सारी चीज़ें हम लोग लास्ट के टाइम पे करेंगे। और चौबीस का आपका कुछ नहीं होगा, शायद कुछ नहीं होगा, अभी तो क्या ही बोल पाना उतना सही रहेगा। लेकिन हाँ ट्वेंटी फोर एक तरह से आप बोल सकते हो रिजर्व डे है, या फिर हो सकता है कि एक तरह से ब्रेक, और आप बस पूरी तरह से चीज़ें रिवाइज़ करेंगे, या फिर जो भी हमें करना होगा रिजर्व डे के तौर पे है। बाकी ये मेरा प्लान है। मुझे पता है आप लोगों का एक क्वेश्चन आएगा कि what about the current affairs. और हाँ, जो Delhi Police वाले जो स्टूडेंट्स हैं, Delhi Police वालों को किस तरह से करना है उस पर भी अभी आ जाते हैं। तो देखो करंट अफेयर्स के लिए मैं आपको इतना बोलूँगा कि मैंने एक लेक्चर लिया था अभी, ठीक है, सी पी, देखो उतने पहली बात तो जो अभी सी पी ओ एग्जाम हो रहा है उसमें इतने करंट अफेयर्स से क्वेश्चन आ नहीं रहे हैं, ठीक है। अब मुझे पता है कि वो मैं कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, बट करंट अफेयर से आ नहीं रहे हैं, और जो भी आ रहे हैं तो वो जो लेक्चर मैंने आपको दिया था तो वहीं से आ रहे हैं, जैसे कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स हो गया, इस तरह के जो क्वेश्चन है वो वहीं से आ रहे हैं। तो उस करंट अफेयर्स वाले वीडियो को आप अच्छे से कर लेंगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जो पिछली बार सी जी एल मेंस में जो करंट अफेयर्स आया था वो आपने देखा होगा कि मतलब बहुत ही ज़्यादा डेटा बेस्ड फैक्चुअल, मतलब एग्जैक्ट आपको डेटा पता होना चाहिए तभी वो आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, जो कि पॉसिबल नहीं है। यही मिस्टेक हुई थी आपसे पिछली बार कि आपने इसको वो, वो कंसिडर किया था कि यार हमने पढ़ा नहीं, अगली बार जब हम मेंस देंगे तो इसको पढ़ के देंगे अच्छे से। नहीं पढ़ पाएंगे आप, कितना डेटा याद रखेंगे, ठीक है, कितना डेटा याद रखेंगे। मैं आपको बोल दूंगा कि ये वाला क्वेश्चन आएगा, डेटा याद रख लेना, फिर भी हो सकता है बहुत चांसेस है कि वहाँ पे आप जाके भूल जाएँ, ऐसा ऐसा डेटा पूछा था। उसको सॉल्व करने के लिए आपकी सफाई निट्टो काम आने वाली है, ठीक है, उसके सॉल्व करने के लिए वही काम आएगा। बाकी जो डुएबल क्वेश्चन है करंट अफेयर्स को मैंने वीडियो डाला है, प्लस जो भी आपको प्रोवाइड होगा वो मैं आपको पीडीएफ फॉर्मेट में कर दूंगा, जितना मुझे लगेगा एक्स्ट्रा अगर कुछ करना है तो पीडीएफ फॉर्मेट में कर दूंगा। करंट अफेयर्स अगर आपको लगता है कहीं और से जैसे मंथली पीडीएफ से करना है तो आप कर सकते हैं। करंट अफेयर के साइड से मैं गारंटी नहीं ले रहा हूँ, ठीक है, करंट अफेयर्स की मुझे लगता है कोई गारंटी नहीं ले पाएगा। जिन सब्जेक्ट की मैं गारंटी लेता हूँ वो मैं फिर डिलीवर करके देता हूँ, वो चीज़ आपको ही पता है। तो फिर मैं ये जितने सब्जेक्ट हैं, चाहे geography, chemistry, polity, bio, economics, physics, modern history, ये अगर मैं करवा दूंगा तो फिर उसमें आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और बाकी तो मैंने करंट अफेयर्स का बता दिया है कि करंट अफेयर्स से जो मैंने वीडियो डाला है उसको आप अच्छे से कर लीजिएगा। मैंने खुद मंथली पीडीएफ डाल रखी है। बाकी अगर आपको नहीं करनी है कि, और बिल्कुल मैं आपको एडवाइस करूंगा कि मल्टीपल सोर्सेज रखें, मतलब दो सोर्सेज तो आप रखें, तो आप कहीं और से भी अगर आप चाहते हैं तो करंट अफेयर्स कर सकते हैं, because current affairs थोड़ा सा अनप्रडिक्टेबल टाइप है।
राइट। अब थोड़ा सा Delhi Police की बात कर लेते हैं और फिर इस वीडियो को एंड करते हैं लास्ट में कुछ बातें आपको बता के कि Delhi Police वालों के दिमाग में ये डाउट आ रहा होगा कि स्टैटिक जीके के लिए फिर हम क्या करेंगे। तो आप चिंता ना करिए, इसके बाद जब सीजीएल मेंस हो जाएगा तो नवंबर में, जो नवंबर में जितना बार हमारे पास टाइम बाकी रहेगा उसमें आपका स्टैटिक जीके का भी पूरा रिवीजन करवा दूंगा। और तब तक तो हाँ आराम से हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बैच में भी मैं स्टैटिक जीके स्टार्ट करवा दूंगा तो स्टैटिक जीके ख़त्म हो जाए करवा दूंगा मैं आपको, आप चिंता मत करिए, ठीक है। और बाकी अगर आप जो पी वाई क्यू पार्ट टू करेंगे ना, पी वाई क्यू पार्ट टू करेंगे उसी से ख़त्म हो जाएगा, कुछ और करने की ज़रूरत भी नहीं है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। पी वाई क्यू पार्ट टू कर लेना और PARMAR SSC पे जो क्विजेस चलती रहेंगी, ठीक है, आ, ये क्विजेस देखो, क्विजेस तो ऑन गोइंग रहेंगी बट अभी मेंस तक थोड़ा सा मेंस स्पेसिफिक रहेंगी, थोड़ी सी मेंस स्पेसिफिक क्विजेस रहेंगी। जब ख़त्म हो जाएगा मेंस तो आपकी Delhi Police स्पेसिफिक रहेंगी। जैसे अभी सी पी ओ स्पेसिफिक थोड़ी सी थी और सी पी ओ में आपने देखा डेली हर शिफ्ट में दो तीन क्वेश्चन क्विज से ही डायरेक्टली उठ के आ जाते हैं डेली, ठीक है, हर शिफ्ट में तो तीन क्वेश्चन तो क्विज सही उठ के आ जाते हैं। उसी तरह सीजीएल मेन स्पेसिफिक रहेंगे जब तक ये सीजीएल मेंस और CHSL भी आपका एक साथ ही खत्म हो जाएगा। फिर आपकी Delhi Police स्पेसिफिक रहेंगी जो आपका पंद्रह नवंबर पंद्रह दिन है नवंबर में उस उस दिन तक। तो आपको क्विजेज अटैम्प्ट करते रहने हैं, मतलब आपको ये बोल रहा हूँ कि जैसे उसमें क्या स्टैटिक का रोल कम होता है मेन्स में, तो तब तक आपका ये ज्योग्राफी केमिस्ट्री पॉलिटी बायो ये सब एक स्ट्रांग हो जाएगा। या Delhi Police वालों के लिए बता रहा हूँ, आपका ये स्ट्रांग हो जाएगा। बाकी फिर दो थोड़ा सा स्टैटिक कमज़ोर पड़ा उसको नवंबर में फोकस कर लेंगे अगर आपको ये लगता है। बाकी आप ये मत एक्सपेक्ट करिए कि मैं अलग से कुछ ऐसा लिख के लाऊंगा, क्योंकि जब मैं करवाऊंगा ही वही तो मैं आपको बस सिर्फ अपने उसके लिए लिख के लाऊं कि हाँ ये Delhi Police की स्ट्रैटेजी है और ये वो, ठीक है, वो सब ढकोसलेबाजी है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। पीडीएफ मैं कोशिश करूँगा जो भी, देखो यार मुझे कोई वैसा नहीं हो कि नहीं मैं ये मतलब अगर मुझे कुछ भी मैं देखता रहता हूँ कॉन्टीन्यूसली और क्या और क्या और क्या और किस तरह क्वेश्चन आ रहा है और किस तरह से, तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। कि अगर मुझे ये लग रहा है जैसे कि मुझे कभी लगता है नीति आयोग की ये रिपोर्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं एसएससी के एग्जाम में, तो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, ठीक है। बाकी उस लेक्चर कर लीजिएगा, पीडीएफ कर लीजिएगा, और बाकी और कहीं से आपको पीडीएफ करनी है तो भी आप कर सकते हैं करंट अफेयर्स के साइड से। बाकी इस साइड से कुछ भी साइड आपको नहीं हो, अगर आप बैच में थे तो बस लेक्चर्स को रिवाइज़ करिए, वन शॉट वीडियो लीजिए, कुछ भी कुछ भी मतलब बुक भी आपको छूने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने पढ़ रखी है कोई बुक तो बिल्कुल रिवाइज़ करके जाइए उस चीज़ को, है ना, क्योंकि वो थोड़ा सा एड ऑन कर देगी। रिवाइज इन द सेंस कि आप जब उसको पढ़ रहे हैं तो देखो इसमें क्या ऐसा एक्स्ट्रा कुछ मिल रहा है क्या, जो मतलब जैसे मैंने नहीं बताया तो कुछ एक्स्ट्रा कुछ ऐसा मिल रहा है क्या, उसको आप नोट कर सकते हो। बाकी अगर आपने नहीं पढ़ा तो बिल्कुल एडवाइज़ नहीं करूँगा, सिर्फ इसी को करो, आराम से होगा सारे आने, ठीक है। बाकी मुझे तो नहीं लगता और कुछ बताने की ज़रूरत है, और कुछ नहीं, बस इतना ही है, ठीक है। सैटरडे को ख़त्म हो जाएगा ज्योग्राफी, संडे को मस्त, और हाँ फिर अपना पच्चीस को मस्त नहा धो के पेपर देने जाना, ठीक है, मस्त आराम से एग्ज़ाम आपका बढ़िया ही होगा। और ये मैं आपसे गारंटी ले सकता हूँ कि अगर आपका एग्ज़ाम बढ़िया नहीं हुआ तो भारतवर्ष में किसी का एग्ज़ाम अच्छा नहीं होगा, ये मैं आपको गारंटी करके बोल सकता हूँ, ठीक। क्योंकि मुझे पता है अगर मैं शिद्दत से मेहनत करता हूँ, आप भी शिद्दत से मेहनत करेंगे, और आप, मैं भी करूँगा, आप भी करेंगे, तो फिर बचा क्या इसके अलावा, है कि नहीं। तो सेवन्थ को ज्योग्राफी ख़त्म होगा, आठ को ज्योग्राफी का पूरा रिवीजन हो जाएगा, केमिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगा मंडे से, पॉलिटी का दस को पूरा रिवीजन करेंगे मस्त नहा धो के, बारह को पूरा बायोलॉजी का, पंद्रह को इकोनॉमिक्स का, सत्रह को केमिस्ट्री का, अठारह को मॉडर्न फिजिक्स का, एंड उन्नीस को मॉडर्न हिस्ट्री का, <laughs> ना कि मॉडर्न फिजिक्स का, मॉडर्न हिस्ट्री का, और देन उन्नीस को फिजिक्स का। उसके बाद निट्टो का रिवीजन, फिर पच्चीस को मस्त नहा धो के पेपर, या फिर छब्बीस को जब भी होता है, और फिर क्या दिवाली मनाओ और वर्ल्ड कप देखो, ठीक है। और Delhi Police के लिए मैंने बता दिया कि स्टैटिक GK हम लोग नवंबर में कर लेंगे, जो थोड़ा बहुत वीक पड़ेगा अभी। बाकी आप पी वाई क्यू पार्ट टू को फॉलो करते रहिए। तो मैं सभी को जो Delhi Police वाले हैं ये एडवाइस करूँगा, पी वाई क्यू पार्ट टू अगर आपने कर रखी है वेल एंड गुड, रिवाइज करिए बार बार, नहीं करिए तो प्लेलिस्ट बनी हुई है। और PARMAR SSC Telegram को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको जो क्विजेज़ हैं वो मिलती रहें, ठीक है। PARMAR SSC Telegram पे क्या है आपको डेली क्विज़ मिलती हैं, वो क्विज़ अटैम्प्ट करते रहा करें, ठीक है। और इसी वजह से मैं थोड़ा सा पीडीएफ नहीं देता हूँ, क्विजेस फॉर्मेट में ही। अभी तो पीडीएफ भी मिल रही थी, क्विज़ भी मिल रही थी, अब सिर्फ क्विज़ ही आपको मिलेंगी, ताकि क्योंकि क्विज़ फॉर्मेट में क्या होता है ना, जल्दी अटैम्प्ट करने में अच्छा लगता है। जैसे कि काफ़ी सारे स्टूडेंट बताते हैं कि सर सुबह उठते हैं क्विज़ अटैम्प्ट कर लेते हैं, लेकिन पीडीएफ से थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो मैंने चलो, चलो ठीक है, हम ही सुबह जल्दी उठ के आपके लिए डाल दिया करेंगे, तो ताकि सुबह सुबह जल्दी आप लोग अटैम्प्ट कर सकें। आज नहीं मैं डाल पाया, ठीक है, थोड़ा नहीं उठ पाया आज, वैसे तो मैं कोशिश करता हूँ कि डाल दूँ आपके लिए, ठीक है। चलो तो बाकी क्या बाकी है, अब जाओ पढ़ो। Thank you, Ram Ram सारिया ने।